हेलो एवरिवन वेलकम टू बी इडिस्ट्री तो आज हम स्टॉक शॉट्स में बात करने वाले सबसे होट बैंक स्टॉक के बार में जी हाँ जिसका नाम है IDFC फर्स्ट बैंक शांदार रैली के चलते हैं यहां पर बहुत ही धमाल मचा रखा है स्टॉक में मार्केट के अंदर IDFC फर्स्ट बैंक ने अगर आप देखेंगे तो IDFC फर्स्ट बैंक और उनके प्रमोटर IDFC ग्रूप दॉनों के शेराज लगबग 5 प्रतिशत की तेजी के साथ ट्रेड करते हैं इसके पीछे क्या रीजन है इसके पीछे रीजन है IDFC फर्स्ट बैंक अपना क्रेट कार्ड ब बेंगे और बेल आइकन को दबा लिजी चलिए बात करते हैं IDFC फर्स्ट बैंक के क्रेट कार्ड बिजनस के बारे में ये जो बिजनस में वो डिसरप्शन लाना चाहते है अभी डिसरप्शन का मतलब क्या होता है जैसे जियो टेलिकॉम में लेके आया था दिसरप्शन तो उसी तरह का डिसरप्शन यहां पर IDFC फर्स्ट बैंक क्रेट कार्ड बिजनस में लाना चाहती है अब वो कैसे लाना चाहती है अगर आप देखेंगे तो क्रेट कार्ड बिजनस पे जो रेट होती है अगर आप क्रेट कार्ड यूज करते होंगे तो उस पे करीबन जो रेट होती है लगबग 40-42% होती है 36-45% तक होती है लेकिन IDFC First Bank अपने best customer जिनका credit score काफी अच्छा है उन्हें 9% में ही देने को तयार हो लिए जी हाँ ये बहुत ही शांदार offer है अगर आप अभी credit card लेना चाहरे तो इसे ज़रूर आप चाहे तो अपलाई कीजिए IDFC First Bank के customers के लिए भी available है और अगर आप देखेंगे इन्हे compare करते है monthly interest rate पे तो जापे normal सभी बैंकों का अगर आप देखेंगे तो 2-3% से चालू होता है और maximum interest rate 3.5% है वहीं पर IDFC First Bank का जो minimum interest monthly है वो 0.75 है और maximum 3% है तो यह शांदा strategy के साथ यहां पे पूरा वो disruption लाना चाता है और यह बहुत ही शांदा strategy है मैं आपको बताओ इसके पीछे क्या reason है इतने कम में कैसे ला रहा है देखिए RBI ने लगातार अपनी दरे कम करी है यानि अगर आप बात करे repo rate की तो वो लगातार कम होती जारी है अभी अगर आप देखेंगे loans पे अगर आप देखेंगे तो interest rate काफी कम हुआ है अगर आप 2-3 साल का comparison देखेंगे तो लेकिन कभी भी credit card में interest rate कम नहीं हुई थी और अभी जैसे जो bank की funding cost है वो तो कम होई चुकी है क्योंकि RBI के जो repo rate है वो काफी कम है तो banks को तो वहाँ पे फायदा हो ही रहा था लेकिन credit card business वालों ने कभी इसको customers को यह फायदा benefit पहुचाया है नहीं उन्होंने कभी भी इन पे अपनी interest rate कम नहीं की IDFC first bank ने उसी opportunity को देखके अब यहाँ पे वो launch कर रहे है कम interest rate वाले credit cards और उसी के साथ यही नहीं cash withdrawal पे भी यहाँ पे बहुत अच्छी scheme है अगर आप cash withdrawal की बात करते हैं तो आप credit card से cash withdrawal भी कर सकते हैं लेकिन IDFC first bank के facility 500 रुपे में देने को तयार है जहाँ पे बाकी जो सब banks है वो 500 रुपे में देते हैं और यही नहीं अच्छास दिन तक आप यहाँ पे जो cash withdrawal किया है उस पे interest भी नहीं लगेगा अगर आप अच्छास दिन के अंदर पैसा भेज देते हैं तो उसी के साथ अभी यह जो plan है bank का credit card business का यह भी 15,000 जो employees यह IDFC group के उन पे इसे trial run किया जा रहा है उसी के साथ bank ने बोलाई कि 15,000,000 उनके करीबन existing customers 15,000,000 प्लस 40,000,000 करीबन यहाँ पे 55,000,000 customers को सबसे पहले वो लोग target करना चाहेंगे और उनका जो end of the March का target है वो 2,000,000 credit card users करना है इसे के साथ अगर हम बात करते हैं तो credit card का industry कैसी है देखिए अभी currently अगर credit card की जो industry है उसमें करीबन 59,000,000 credit card है as of October 2020 वही पे अगर हम debit card की बात करते हैं तो 870,000,000 debit cards है तो आप समझ सकते हैं कि इस business में कितना scope है उसी के साथ यहाँ पे केवल 40,000,000 परता आ रहा है उसी के बाद एक और जो खबर आई है वो है bank के लिए वो quarter 3 business update है quarter 3 business update में क्या होता है basically bank अपने deposits और loan जितने दिये हैं quarter 3 के अंदे उसके बारे में यहाँ पर बताता है तो यहाँ पर जो IDFC first bank है उसका यहाँ पे जो growth रहा है वो बहुत ही शानदर है अगर आप customer deposits की बात करें तो bank के customer deposit करीबन 77,000 करोड है जो की Y on Y basis पे 41% से बढ़ी है और Q on Q basis पे 11% से बढ़ी है इसी के साथ अगर हम देखेंगे तो retail deposits Y on Y basis पे 100% से बढ़ी है आप screen पे देख सकते हैं 58,000 करोड की यह जो bank की deposits है यह 100% बढ़ी है और वो ही Q on Q basis पे 18% से बढ़ी है wholesale deposits यानि जो बड़े corporates होते है उनकी deposits यहाँ पे bank की करीबन decrease हुई है 18,800 करोड से लेकिन अभी अगर हम देखेंगे तो यह जो growth हुई है इसका जो degrade हुआ है 26% से है और Q on Q basis पे यह decline हुआ है 5% से उसी के अलावा top 20 depositors as of percentage of customer deposit has reduced from 23% as of 9% to 31st December यह कुछ खास data नहीं है सबसे important data है kasa ratio kasa ratio बेश्तिकली की होता है bank की जो total deposits होती है उसमें current account और savings bank account की deposit का ratio होता है यह बताता है banks की 3-4 तरह के deposits होता है current account, savings account और fixed deposits और उसी के अलावा कुछ और deposits भी होती है तो जितना kasa ratio अच्छा होगा उतनी bank की यहाँ पे costing जो होगी funding cost वो कम होगी तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो जो bank की quarter 3 में kasa ratio रहा है वो 44.6% रहा as compared to 20.9 in quarter 3 अगर आप पिछले quarter से बात करेंगे तो लगबग यहाँ पे double हो गया है kasa ratio और वहीं पे kasa ratio अगर हम बात करते है on outstanding deposit as of तो यहाँ पे December 20 में 48% रहा है तो यह बहुत ही शानदार है अगर आप देखेंगे तो kasa ratio काफी अच्छा रहा है उसी के साथ अगर हम बात करते है banks की loan कितने है तो bank के करीबन जो loan है वो 1,10,000 करोड के loan है जो कि उसमें कोई ज़्यादा यहाँ पे फरक नहीं है अगर आप देखेंगे y on y growth में 0.7% की growth रही है q on q basis पे 3% की रही है majorly loan कम क्यों हूँ है मतलब ज़्यादा नहीं बड़े इसका पीछे reason है कि bank cautious था जैसा कि pandemic था तो pandemic में हर किसी को loan नहीं दिया बहुत से bank cautious होके ही loan दे रहे थे तो यहाँ पर अगर मैं आपको बोलू तो deposit side पे bank ने काफी अच्छा perform किया है लेकिन यहाँ पर loan side पे bank ने थोड़ा यहाँ पर और अच्छा perform कर सकती थी और ज्यादा loan उन्हें देने चाहिए थे क्योंकि जो बाकी private sector banks है उनकी जो loan book में बढ़ोतरी हुई है वो काफी अच्छी हुई है as compared to idea of safe first bank लेकिन overall जो हमारा view है इस business पे यानि अगर आप credit card business की बात करते है तो हम काफी bullish है SBA card पे हम लोग शुरू से bullish है जब वो stock 500 रुपे था तब भी हमने उन्हें buy call दी थी और आज वो stock करीबन 1000 रुपे के करीब trade हो रहे है तो लगबख 100% यहन है हमारे पूराने subscribers के लिए उसी के साथ हमारा अभी IDFC First Bank की बात कर लेते है long term target हमारा 60 रुपे का रहेगा short term target हम इसलिए नहीं दे रहे है क्योंकि काफी rally आ चुकी है तो इसमें buy on dips की strategy बनती है क्योंकि अभी bank के quarter 3 results आएंगे जिसमें हमें restructuring provisions और NPA को यहाँ पे track करना रहेगा जितने restructuring कम होगी उतना bank के लिए अच्छा है तो यह वीडियो यहीं कतम होता है अगर आपको पसंद आयो तो like कीजिए, share कीजिए और subscribe जरूर कीजिए हमारे channel को आपका बहुत बहुत धन्यवाद